खबरों के एक बड़ी खबर से बुलेटिन की शुरुआत। चतरा से बड़ी खबर है, ranchi लाए गए घायल जवान पुलिस और नक्सलियों के बीच जो मुठभेड़ हुई थी उसमें सी आर पी एफ एक सौ नब्बेवीं बटालियन और पुलिस के संयुक्त ऑपरेशन के दौरान मुठभेड़ हो गई थी। मुठभेड़ में सी आर पी एफ के एक जवान को गोली लगी थी और गंभीर हालत में कुंदा के स्वास्थ्य उपकेंद्र में उसका इलाज शुरू हुआ, लेकिन उसके बाद बेहतर इलाज के लिए हेलीकॉप्टर से उसे ranchi लाया गया है। तो देखिए बड़ी जानकारी, बड़ा अपडेट हम आपको दे रहे हैं। कुंदा में, चतरा के कुंदा इलाके में जो मुठभेड़ हुई थी उसमें एक जवान को गोली लगी है, उस जवान को ranchi लाया गया है और मेडिका अस्पताल में भर्ती कराया गया। बता दें आपको कि कुंदा के जंगलों में जो मुठभेड़ हुई थी नक्सलियों के साथ में, उसके बाद सी आर पी एफ एक सौ नब्बेवीं बटालियन के एक जवान को इसमें गोली लग गई मुठभेड़ के दौरान, जिसके बाद उसे ranchi लाया गया है और हेलीकॉप्टर के माध्यम से ranchi लाया गया और इसके बाद ग्रीन कॉरिडोर बनाकर हेलीपैड से मेडिका अस्पताल ले जाया गया। बता दें आपको कि ranchi के खेल गांव में मौजूद है ये हेलीपैड और यहीं पर
वही है ना?
तो देखिए तस्वीर हम आपको एक्सक्लूसिव तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से इस जवान को लाया गया है और इसके बाद एक ग्रीन कॉरिडोर बनाकर खेल गांव स्थित हेलीपैड से इस घायल जवान को मेडिका अस्पताल पहुंचाया गया है। बड़ी जानकारी इस वक्त आपको दे रहे हैं। एक्सक्लूसिव तस्वीर आप देखिए उस हेलीकॉप्टर की, जिस हेलीकॉप्टर से हमारे घायल जवान को, सी आर पी एफ के एक सौ नब्बे बटालियन के जवान को यहां लाया गया है और उसके बाद मेडिका अस्पताल में उसे भर्ती कराया गया है। तो देखिए लगातार नक्सलियों पर नकेल कसने में, उग्रवादियों पर नकेल कसने में इस वक्त jharkhand पुलिस लगी हुई है। सी आर पी एफ की बटालियन के साथ सी आर पी एफ के बटालियन, तो देखिए तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं और हमारे सहयोगी शहनवाज इस खबर पर पूरी जानकारी देने के लिए हमारे साथ सीधा जुड़ रहे हैं। शहनवाज, देखिए लगातार हम देख रहे हैं कि लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म को खत्म करने को लेकर, माओवादियों को लेकर, उग्रवादियों को लेकर जो jharkhand पुलिस है, जो सी आर पी एफ के जवान है, वो लगातार जुटे हुए और इसी कड़ी में चतरा में ये घटना भी घटी है। फिलहाल की स्थिति जानना चाहेंगे, क्या मेडिका अस्पताल पहुंचाया जा चुका है इस जवान को, इलाज शुरू हो गया है?
जी हाँ, अभी से बीस मिनट पहले ही जवान को, चितरंजन कुमार नाम है, सी आर पी एफ का जवान है, और चतरा में चतरा के जो जंगली इलाकों में मुठभेड़ हुई थी, इसमें नक्सलियों के भी काफ़ी नुकसान होने की खबर है, कई नक्सलियों के मारे जाने की सूचना है। लेकिन चूंकि नक्सलियों की जो लाशें हैं वो नक्सली लेके भाग जाते हैं, जंगलों में छुपा देते हैं ताकि उनकी जितनी भी नुकसान और कैजुअलिटी हुई है इसके बारे में पता ना चले। बहरहाल एक जवान घायल हुआ है पैर में और संभवतः एक जगह और दो जगह बुलेट फायर इसको लगा है। और जब मैंने देखा उसको उतारते हुए हेलीकॉप्टर से, जो बी एस एफ का हेलीकॉप्टर खेलगांव पहुंचा और उसको रिसीव करने के लिए मेडिका अस्पताल की एम्बुलेंस और डॉक्टर्स की टीम और जो यहाँ के जो पुलिस बल और कोबरा बटालियन के जवान थे और तमाम लोग इंतज़ार कर रहे थे। और हेलीकॉप्टर आया और उसे ट्रांसफ़र करके जब एम्बुलेंस में रखा गया जवान को, तो जवान पूरी तरह होश में था। मैंने अपनी आंखों से नज़दीक जाके देखा तो ऐसा कोई संकेत नहीं है कि वो कोई सीरियस है, वो पूरी तरह से बातें कर रहा है।
हम्म
लेकिन हाँ, पैर और मेरे ख्याल से कूल्हे में कहीं पर गोली लगी हुई है।
हम्म
और सबसे एक खास बात यह है कि किसी ने कोई जानकारी मीडिया बाइट अभी नहीं दी है।
हम्म
और चूंकि एक मरीज को अस्पताल पहुंचाने की संघर्षपूर्ण स्थिति होती है, इसलिए हम लोगों ने भी कोई कोशिश नहीं की।
बिल्कुल।
बहरहाल रेड कॉरिडोर बना करके एम्बुलेंस को, जो कि खेलगांव से मेडिका अस्पताल काफ़ी नज़दीक है, यहाँ पहुंचा दिया गया है।
हम्म
और मेरे पीछे आप देख सकते हैं मेडिकल मेडिका अस्पताल में विशेषज्ञ चिकित्सकों की टीम उस जवान को अटेंड करना शुरू कर चुकी है और कुछ ही देर में संभवतः डी जी पी और ए डी जी पी जो और वरिष्ठ पुलिस अधिकारी हैं, अभियान के प्रमुख हैं, वो सब यहाँ आ सकते हैं और आ, जो अपना जो घायल जवान है उसको देख करके उसकी खैरियत पूछें। बहरहाल हम अपने राज्यवासियों को ये बताएं कि ये जवान बिल्कुल तरह अच्छी तरह से होश में है, बातचीत कर रहा है और देखने से तो ऐसा ही लगता है कि वो आ, उसको गोली लगी है और वो गोली अगर निकाल दी जाए तो फिर ये जवान सुरक्षित अपने घर वापस जा सकेगा।
बिल्कुल शहनवाज, जाहिर सी बात है। और देखिए ये बहुत ही खास बात जो हम लगातार देख रहे हैं कि नक्सलियों के खिलाफ, उग्रवादियों के खिलाफ जो जंग इस वक्त जारी है उसमें व्यवस्थाएं बहुत शानदार की गई। हालांकि ठीक है कि देखिए जब मुठभेड़ होती है तो हालात कुछ भी होते हैं, लेकिन जब इस तरह के हालात हो तो उसको लेकर जिस तरीके से हेलीकॉप्टर के इस्तेमाल से खेलगांव हेलीपैड पर उतरा जाता है, फिर ग्रीन कॉरिडोर बनाकर अस्पताल पहुंचाया जाता है, ये व्यवस्थाएं बड़ी कारगर लेकिन साबित हो रही है। और देखिए वही हम आज देख पा रहे हैं कि इस व्यवस्था को शुरू जब किया गया होगा तो सोचा नहीं गया होगा कि कितना मददगार साबित होगा, और बिल्कुल वैसी चीज हम देख पा रहे हैं। शहनवाज, जाहिर सी बात है इससे मनोबल भी बढ़ता है जवानों का कि देखिए हमारी सरकार हमारे साथ है, हमारी जो व्यवस्था है, सिस्टम हमारे साथ है। इसमें इस तरह की चीजें अगर हो भी जाए तो भी जवानों का जो मनोबल वो बढ़ा रहता है।
बेशक हेलीकॉप्टर चाहे कि एक एक घायल जवान है, वो भी सीरियस नहीं है, फिर भी हेलीकॉप्टर की व्यवस्था की सरकार ने और उस हेलीकॉप्टर को डेडिकेटेड है, वो बी एस एफ का हेलीकॉप्टर जो नक्सल ऑपरेशन और पुलिस प्रमुख को किसी जगह ले जाने ले आने का काम करता है और वो एक्सक्लूसिव है, वो jharkhand सरकार ने उसको अलग रखा हुआ। एक हेलीकॉप्टर और था जो क्रैश हो गया तमाड़ के पास कई साल पहले, आपने आ, सुना होगा। बहरहाल ये एक हेलीकॉप्टर है जो पूरी तरह से लगा रहता है। और बेशक अभी कुछ दिनों पहले की बात है कि बूढ़ा पहाड़ पर नक्सलियों को परास्त करके पीछे ढकेलने में कामयाबी हासिल की है jharkhand पुलिस ने, कोबरा बटालियन के जवान ने, सी आर पी एफ ने।
बिल्कुल
और बूढ़ा पहाड़ पर भी एम आई एट हेलीकॉप्टर की लैंडिंग हुई है, ये हमने दिखाया है दो दिन पहले अपने दर्शकों को। और एक बड़ी सफलता है क्योंकि बूढ़ा पहाड़ जो है वो बिहार jharkhand और उड़ीसा, बिहार jharkhand और छत्तीसगढ़ के नक्सलियों का कमांड सेंटर था। वहां पर जितने भी बड़े बड़े नक्सली थे वही रणनीति बनाया करते थे और वहीं से तीन राज्यों के नक्सल मूवमेंट का नक्सलियों द्वारा संचालन किया जाता था। लेकिन वहां पर पुलिस की दबिश हुई और बड़ी संख्या में वो कामयाबी मिली। उससे पहले आपने देखा होगा कि इचाक कुचाई के जंगलों में भी नक्सलियों का आ, के खिलाफ ऑपरेशन में एक महिला और एक पुरुष नक्सली की मुठभेड़ में मौत हुई।
बिल्कुल बिल्कुल
और आ, इसी चतरा में कुछ दिन पहले एक अमेरिकन असॉल्ट राइफल पकड़ी गई थी। इससे ये भी संकेत मिल रहा था कि नक्सलियों को कहीं से कोई विदेशी हथियारों की मदद किया जा रहा है। लेकिन अब जिस तरह से पुलिस को सफलता मिल रही है, अभी तो ये कल ही पता चलेगा जब न, जंग, जंगलों में कॉम्बिंग ऑपरेशन शुरू होगा कि नक्सलियों की कितनी क्षति हुई है। लेकिन जो सूचना है उसके मुताबिक चार पांच नक्सली मुठभेड़ में मारे गए। जी।
चलिए, बहुत शुक्रिया शहनवाज हमारे साथ जुड़े, आप जानकारी दी, ताजा स्थिति बताई कि किस तरीके से इन जवान जो घायल हुआ है उसको हेलीकॉप्टर की मदद से एयरलिफ्ट करके चतरा से यहां लाया गया है ranchi, और फिर भगवान महावीर मेडिकल अस्पताल में इलाज शुरू किया गया है। बहुत बहुत शुक्रिया शहनवाज।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।